आज से केवल 14 दिन का समय रह गया है और आज से सही 14 दिन बाद जो है 25 मई को हरियाणा के अंदर लोकसभा के लिए मतदान किया जाएगा। मतदान किया जाएगा तो इसीलिए जो है जो प्रत्याशी हैं वो जो है जनता के बीच में जा रहे हैं। फिलहाल जो है हमारे साथ gurugram लोकसभा सीट से जो प्रत्याशी हैं उनके एक प्रतिनिधि के तौर पर आरती राव हमारे साथ हैं। जी हाँ, यहाँ पर हमारे साथ आरती राव हैं। जानते हैं कि किस तरीके से फिलहाल का चुनाव जो है वो चल रहा है। भारतीय जनता पार्टी से आप प्रतिनिधि हैं राव इंद्रजीत की, तो किस तरीके से आप फिलहाल चुनाव की स्थिति देख रही हैं?
जी, चुनाव की स्थिति बहुत ही अच्छी है। जहाँ भी जा रही हूँ लोगों का भरपूर सपोर्ट मिल रहा है, प्यार, आभार, प्यार मिल रहा है और आने वाली 25 तारीख को मुझे पूरी आशा है कि सभी भारतीय जनता पार्टी और राव इंद्रजीत सिंह के लिए वोट करेंगे।
मैम, लगातार जो विपक्ष है वो इस चीज़ का इस्तेमाल कर रहा है कि इतने बार मौके दे दिए, लेकिन फिर से एक बार पाँच साल, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर से राव इंद्रजीत जी पे विश्वास जताया है, तो और ये पाँच साल जो है मांगे जा रहे हैं, तो किस तरीके से देखते हैं आप?
जी, मैं देखती हूँ कि लोग भी जानते हैं कि राव इंद्रजीत सिंह से बेहतर कैंडिडेट नहीं हो सकता है गुड़गांव लोकसभा क्षेत्र, क्योंकि छत्तीस बिरादरी के नेता हैं सबसे पहले, और दूसरी बात ईमानदार नेता है और विकास के कार्यों के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं और जो भी विकास कार्य हुए हैं केंद्र सरकार की तरफ से, तो आज के दिन मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार के साथ सभी एक बार फिर मौका देना चाहते हैं भारतीय जनता पार्टी को और राव इंद्रजीत सिंह जी को, क्योंकि हमेशा जो भी जो भी आ, जैसे प्रधानमंत्री जी ने कहा कि वो बोलते कम हैं और काम ज़्यादा करते हैं।
मैम, जैसे कि रोहतक सीट है, वहाँ पर दीपेंद्र हुड्डा जो हैं और भी जितने भी हैं, सोनीपत की बात हो, कांग्रेस के जितने भी प्रत्याशी हैं वो बार बार यही कह रहे हैं, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हों, बार बार यही कहा जा रहा है कि हम सोनीपत को, रोहतक को गुरुग्राम की तर्ज पर बनाना चाहते हैं। तो ये बात सुनकर फक्र महसूस होता है और एक एग्जाम्पल सेट होता है।
बिल्कुल होता है, बिल्कुल होता है कि आज के दिन पूरा हरियाणा गुरुग्राम का एग्जाम्पल बना के देख रहा है कि हम भी चाहते हैं कि गुड़गांव जैसा शहर हमारे यहाँ हो, तो बहुत बहुत फ़ख्र की बात है हमारे लिए।
मैम, जिस जिस तरीके से फिलहाल आपने अपने भाषण में भी कहा कि जो राज बब्बर साहब हैं वो पांच बार उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ चुके हैं और आज गुरुग्राम में आए हैं, तो क्या आप जनता के बीच में जा रहे हैं, जनता क्या उन पर विश्वास जता पा रही है? क्योंकि क्या भरोसा, जैसा कि आपने कहा कि अगली बार यहाँ पर दिखाई दे या ना दिखाई दे, या फिर ऐसा ही हो कि 25 तारीख के बाद ही यहाँ ना दिखाई दे।
जी, मुझे ये तो नहीं मालूम कि उनका पर्सनल प्रोग्राम क्या है। मैं बस ये कह सकती हूँ कि हिस्टोरिकली वो क्या कर आ, उन्होंने क्या क्या किया है। तो जो मुझे पता लगा है अभी तक कि ये है कि वो पांच लोकसभा क्षेत्र से पांच बारी लोकसभा का इलेक्शन लड़े हैं और पांच अलग अलग क्षेत्र से लड़े हैं, कभी एक क्षेत्र से दोबारा नहीं लड़े। तो ये बड़ी बात है कि पैंतालीस साल से जो कैंडिडेट भारतीय जनता पार्टी के हैं, खून पसीना बहा रहे हैं अपने क्षेत्र के लिए, और दूसरी तरफ एक कैंडिडेट हैं जो एक क्षेत्र में मिलते ही नहीं है दोबारा।
आखिर में वही बात कर लेते हैं कि क्योंकि चुनाव चल रहा है और चुनावी मुद्दों पर जो है वो चुनाव लड़ा जाता है, तो इस बार भारतीय जनता पार्टी किन चुनावी मुद्दों के साथ जो है वो मैदान में उतरी है, क्योंकि कार्यकाल आप ही का था, तो के, कौन से ऐसे फिलर्स हैं जिनको फिल करने की जो है आ, कोशिश की जाएगी?
एब्सोल्युटली फिलर्स हैं। सबसे पहला तो विकास कार्य के ही फिलर्स हैं। सबसे पहला तो एम्स हमें आ, बनाना है। शिलान्यास हो गया है और आ, हमारा वादा है कि जल्द से जल्द वो बन जाएगा और हमारे प्रधानमंत्री जी भी आएंगे वहाँ पे उद्घाटन करने के लिए। तो ये सबसे पहला फिलर फिलर मैं बोली हूँ, सबसे पहला फिलिंग है, विशफुल में फुलफिलमेंट है आने वाले 5 सालों के हमारे जो विजन है, मैं कहूँगी जो विजन है अगले 5 सालों का, वो सबसे पहला एम्स को लेके है। एक आर आर टी एस है, रैपिड ट्रेन, उसके लिए अगला विजन है क्योंकि हमने पास किया है, काम अभी शुरू होना है। तो अगला अलवर जाने का रास्ता बिल्कुल हाईवे के बगल में एक रैपिड ट्रेन चलेगी। आ, हमारा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर है, आ, वो बनने जा रहा है, पचास फ़ीसदी बन गया है, के एम पी के बगल में पचास फ़ीसदी रह गया है। मेट्रो लाइन है जो ओल्ड गुड़गांव को नए गुड़गांव से जोड़ेगी, उसका भी आ, वो पास हो गया है और आने वाले 5 सालों में उसका हम शीघ्र से इंतज़ार करेंगे कि जैसे ही आ, बन जाएगा लोग उसका लाभ उठा सकेंगे।
मैम, आप ऐसा हो सकता है कि आप चुनावी मैदान में हो, तो क्या अगले साल जो राव जब राव आरती राव जो है यहाँ चुनावी मैदान में अपने लिए वोट मांगने आएंगी, तो उस समय शायद एम्स भी बन चुका होगा, मेट्रो भी बन चुकी होगी और जो फिलहाल रेलवे स्टेशन तो शायद वो बन जाए, क्या कहेंगे?
जी आ, मैं आ, आने वाले कल की बात तो कह नहीं सकती कि कोई कोई आ, आ, मैं बस ये कहूँगी कि मैं हमेशा अपने लोगों के साथ रही हूँ, 15 साल से काम कर रही हूँ अपने लोगों के लिए और आने वाले वक्त में भी उनके साथ खड़ी रहूँगी, उनकी खुशी और उनके गम में उनका हमेशा साथ दूंगी।
ये थी हमारे साथ आरती राव, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से आने वाले समय में जो है गुरुग्राम के अंदर विकास होने वाला है और किन तर्ज पर जो है गुरुग्राम के वोटर से वोटों की अपील की जा रही है।